हेलो एवरीवन, मेरा नाम है नितिन यादव एंड आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे हम अपने मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड को साफ कर पाए। बेसिकली इसके लिए हमें कोई भी रॉकेट साइंस या फिर कुछ लॉजिक वाली ऐसी कोई चीज़ चाहिए नहीं, बट हाँ यहाँ पर हमें कुछ प्रिकॉशंस अपनाने होंगे जिससे कि है जो हमारा गेमिंग कीबोर्ड है हम उसको एक फॉल्टी कीबोर्ड ना बना ले, क्योंकि इसके अंदर हम बाई चांस अगर हमने हल्का सा भी कुछ गलत कर दिया तो ये डिफेक्टिव भी हो सकता है। तो बेसिकली कुछ कुछ प्रिकॉशंस मैं आपको आगे बताऊंगा, आपको उनका भी ध्यान रखना है। एंड यहाँ पर मैं आपको कुछ नेसेसरी चीज़ें बता देता हूँ जो मतलब कि ज़रूरी है इस गेमिंग mechanical keyboard को साफ करने के लिए, या फिर वो ना भी हो तो आप उसका कोई अल्टरनेटिव ढूंढ लेना, बट जो मैं बताऊंगा वो आपको मैं बेसिकली काफ़ी प्रॉपर चीज़ें बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर जो आपको पहली चीज़ चाहिए वो है की कैप रिमूवर। बेसिकली ये महंगे कीबोर्ड के साथ में फ्री में देखने के लिए मिल जाता है, बट इन केस अगर आपके mechanical keyboard के साथ में नहीं आया है तो इसका भी मेरे पास अल्टरनेटिव है जो मैं आगे आपको बता दूंगा। एंड सेकंड हमको यहाँ पे एक मेटल क्लिप चाहिए। एंड थर्ड थिंग यहाँ पर हमको एक टूथब्रश चाहिए। बेसिकली टूथब्रश अपनी पुरानी या फिर करंट टूथब्रश को यूज़ मत करना, उसका मैं आपको वैलिड रीज़न बता देता हूँ। जो आपकी टूथब्रश है उसके अंदर ऑब्वियसली जर्म्स तो है ही, एंड जो भी मतलब कीबोर्ड यूज़ करते हो आप, अगर आप उसको उसी से साफ करोगे तो ऑब्वियसली बैक्टीरिया आपके कीबोर्ड पर भी रहेंगे। एंड मेरे केस में स्पेशली मैं अपना खाना ना अपने पीसी के आगे बैठ के ही खाता हूँ, क्योंकि मैं साथ साथ कुछ ना कुछ काम करता रहता हूँ या फिर मैं यूट्यूब पे कुछ वीडियोस देखता रहता हूँ, अदरवाइज मैं कुछ ना कुछ करता रहता हूँ, तो मैं कीबोर्ड को भी अपने टच करता रहता हूँ साथ साथ में। तो बेसिकली बैक्टीरिया ट्रांसफर होगा अगर आप सेम टूथब्रश को यूज करोगे तो। दैट्स वाई मैंने बोला कि आप अपनी पुरानी टूथब्रश या फिर करंट टूथब्रश को यूज मत करना, एक आप नई टूथब्रश बाय कर लेना। अगर आप ये वाली टूथब्रश बाय नहीं करना चाहते तो इसका भी अल्टरनेटिव है, आपके घर पे पेंट ब्रश तो ऑब्वियसली होगी, बाय चांस अगर कभी पेंट होता है तो पेंट की ब्रश तो आपके पास रखी होगी। तो यहाँ पर जो मेरे पास दो ब्रशेस है, एक 25 mm की है एंड एक 50 mm की है, तो मैं इनको भी यूज करने वाला हूँ। बेसिकली ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई ये मैंडेटरी है, मतलब ये तो आपको लगेगी ही ऑब्वियस, एंड जो बाकी चीज़ें वो मैं आगे आपको बता दूंगा जिससे कि आप अच्छे से एक बिल्कुल नए mechanical keyboard की तरह फिनिश ला पाओ अपने कीबोर्ड की। सबसे पहला काम क्या करना है mechanical keyboard को साफ करने से पहले, बेसिकली जो हमारे कीबोर्ड के लेआउट है उसकी फोटोग्राफ क्लिक कर लो, या फिर मेरी तरह मतलब कि स्मार्ट खेलो भाई, अपने जो गेमिंग mechanical keyboard का बॉक्स आया होगा उसके ऊपर लेआउट इजीली बनी होती है तो वहां से देख के लगा लेना, या फिर आप ऑनलाइन भी सर्च कर सकते हो बेसिकली। एंड अब यहाँ पर हम अपनी सारी की कैप्स को रिमूव कर देंगे। बेसिकली मेरे पास यहाँ पे एक की कैप रिमूवर है, अगर आपके पास कोई भी की कैप रिमूवर जैसी चीज ना हो तो बेसिकली आप अपनी फिंगर टिप से भी इनको निकाल सकते हैं, बिकॉज जो मैकेनिकल कीबोर्ड्स होते हैं वो फ्लोटिंग पीबीटी की कैप्स के साथ में आते हैं। एंड मेरे केस में भी सेम ही है, जो मेरा mechanical keyboard है वो है रेजर का ब्लैक विडो एक्स क्रोमा, तो ये पीबीटी फ्लोटिंग की कैप्स के साथ में आता है। तो इसीलिए आप इसको हाथ से भी या फिर आप की कैप रिमूवर दोनों जो भी आपको अच्छा लगे आप उस तरीके से निकाल सकते हैं। बट यहाँ पर ये चीज मत भूलना भाई, अपना हाथ जगन्नाथ, तो बेसिकली अपने हाथों से भी निकाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट जो नैरो एरियाज है ना जहाँ पर की कैप्स का गैप बहुत कम है तो वहां पर आपको दिक्कत दे सकता है। एंड हाँ भाइयों, एक चीज़ ना याद रखना, अपने की कैप्स को निकालते वक्त ना, जैसे space bar shift enter and यहाँ पर जो मतलब कि नॉर्मल बड़ी बड़ी कीज है ना, उनको थोड़ा देख के निकालना, क्योंकि उनके पीछे ना वायर स्टेबलाइजर्स होते हैं। तो बेसिकली अगर आप सीधा पुल आउट कर दोगे, उनको खींच दोगे तो कहीं आपके कीज को ब्रेक ना कर दे। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, सारे की कैप्स को निकालने के बाद ना हम पहले की कैप्स को साफ करेंगे बिकॉज वही ज़्यादा टाइम लगाएगी। तो हमें करना क्या है, एक हमें स्मॉल बकेट लेनी है, सारी हमारी की कैप्स हमको उसके अंदर डाल देनी है। उसके बाद हमें क्या करना है, थोड़ा सा पानी डालना है एंड उसके अंदर हमको हाथ डाल के हिलाना है की कैप्स को। तो उसके बाद फिर हमको यहाँ पर ना कोई भी सोप या फिर हम हैंड वॉश का यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली हम उसको डाल देंगे जितना भी आपको अमाउंट पे डालना है, बट हाँ ज़्यादा मत डालना, एक दो मतलब कि प्रेस काफ़ी है हैंड वॉश के लिए। एंड उसके बाद क्या करना है, हमें सारी की कैप्स को ना अच्छे से मूव करना है, जिससे कि उनके बीच में जो भी डस्ट है एंड जो भी मतलब कि फिंगर टिप से जो भी ऑयल लगा हुआ है तो वो चीज़ें सारी ना हट जाएगी की कैप से। एंड उसके बाद ना पाँच मिनट तक ये बकेट में रहने देना। उसके बाद सारे पानी को ड्रेन करके एक टावल लेना एंड उसके ऊपर सारी की कैप्स को निकाल लेना। बेसिकली ये मैं शॉर्ट्स रिकॉर्ड करना भूल गया हूँ तो सॉरी फॉर दैट, बट मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ जो मैंने करा। एंड उसके बाद ना हमको मतलब कि नॉर्मल जो एटमोसफेयर एयर है उसके अंदर ही इसको ड्राई होने देना। प्लीज यहाँ पर कोई भी सनलाइट के अंदर डायरेक्ट मत रखना और साथ में यहाँ पर कोई भी हेयर ड्रायर यूज नहीं करेगा, क्योंकि इसकी जो हॉट एयर है जो यहाँ पर हमारी पीबीटी की कैप्स है कहीं वो मेल्ट ना हो जाए या फिर वो अपनी शेप को चेंज ना कर दे। एंड उसके बाद ना एक दो घंटे के लिए इनको सुखा दो। बट यहाँ पर ना वो चीज़ें मत करना जो मैंने आपको बताई थी, जैसे कि हेयर ड्रायर का यूज़ या फिर डायरेक्ट सनलाइट में मत रखना। एंड अगर आप इनको जल्दी ड्राई करने में हेल्प करना चाहते हो तो आप एक कॉटन का क्लॉथ लेके उससे भी आप साफ कर सकते हो। एंड यहाँ पर अब हम अपने गेमिंग कीबोर्ड को साफ करेंगे। तो बेसिकली मैंने आपको बताया था एक मेटल क्लिप का नीड है हमको। जो मेटल क्लिप है उससे हम क्या कर सकते हैं, जो भी मतलब कि थोड़े बहुत जो स्मॉल सब्सटेंसेस है या फिर मतलब कि थ्रेड्स पड़े होंगे या फिर कुछ भी पड़ा हो भाई, मैं नहीं जानता क्या है बट कुछ ना कुछ पाएगा जरूर, तो उसको साफ करने में आपको हेल्प मिलेगी। एंड अगर आपको मेरे कीबोर्ड पे कुछ ज्यादा बाल दिख रहे होंगे तो भाई इसके लिए सॉरी, बिकॉज मुझे हेयर फॉल का इशू है, तो उसको थोड़ा नेगलेक्ट करना। एंड अब बारी आती है हमारे टूथब्रश की एंड पेंट ब्रश की। तो बेसिकली आप दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हो, बट पेंट ब्रश मेरे को ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है करने में साफ, क्योंकि वो काफ़ी मतलब कि जल्दी जल्दी क्लीन कर रहा था एंड वो मतलब कि स्क्रैचेस भी मतलब कि नहीं लगे उससे ज़्यादा चांस है, बिकॉज ब्रश के जो ब्रिसल्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो कहीं वो बाय चांस स्क्रैचेस ना दे दे तो वो आपको दिखते हुए बेकार लगेगा। दैट्स वाई मैं कहता हूँ कि एक पेंट ब्रश ही काफ़ी अच्छी रहेगी इस काम के लिए। एंड यहाँ पर हमें अगली चीज़ क्या करनी है, अपने कीबोर्ड को साफ करना है और अच्छे से। तो यहाँ पर मतलब कि हम कितना भी ब्रश से साफ कर ले बट वो फिनिश नहीं आएगी, वो डस्ट जाएगी नहीं। तो उसके लिए हमें क्या करना है, एक कॉटन बड भी यूज कर सकते हैं जो मैं रिकमेंड करता हूँ, या फिर आप ना अल्कोहल वाइप्स भी यूज कर सकते हो बेसिकली। बट वो अल्कोहल वाइप्स हो गए वो आपके इजीली अच्छे से साफ नहीं कर पाएंगे, बिकॉज जो आपकी फिंगर टिप्स है वो कीज के बीच के जो काफी नैरो स्पेस होता है उसमें नहीं जा पाएगी मेरे हिसाब से। तो दैट्स वाई मैं कॉटन बड रिकमेंड करता हूँ एंड मैंने वही यूज करा है खुद अपने लिए भी। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, जो हमारी कॉटन बड है उसको हमें डिप करना है आइसोप्रोपेल अल्कोहल में, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, जैसे कि मतलब कि आपको जहां जहां पे डस्ट दिखे या फिर आप एक काम करो सारी जगह पर एक बार उसको मतलब कि आप मूव कर लेना, तो आपकी जो सारी डस्ट है ना वो हट जाएगी इजिली। अब ना मेरा गेमिंग कीबोर्ड काफी चमचमा रहा है भाई, क्योंकि पहले के अकॉर्डिंग काफी डस्ट था वो, बिकॉज उसका रीजन ये है, मैंने भाई छह से सात महीने से ऊपर हो गया है, मैंने इस mechanical keyboard को ना हाथ भी लगाया था साफ करने के लिए। तो मैंने अब सोचा कि भाई एक वीडियो भी बना देता हूँ डेडिकेटेड, जिससे कि आपको भी पता रहे कि क्या प्रॉपर वे है अपने mechanical keyboard को साफ करने का। अब सारी चीजें ना बिल्कुल परफेक्ट हो चुकी है, बट यहाँ पर एक चीज रह गई है जो है हमारी की कैप्स। तो बेसिकली हमें की कैप्स को वापस से इनमें री इंस्टॉल कर देना है एंड आफ्टर दैट वो काफी क्लीन लगेगा एंड काफी न्यू लगेगा। तो ये चीज ना काफी मतलब कि मैं रिकमेंड करता हूँ कि आपको मोस्टली तीन से चार महीने में अपना गेमिंग mechanical keyboard को साफ करना चाहिए। एंड यहाँ पर मैंने जो भी सामान यूज करा है उन सबके लिंक आपको देखने के लिए मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां से बाय कर सकते हो। एंड इन द लास्ट अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, साथ ही साथ जाके मेरे चैनल को चेक कीजिए। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है तो ही सब्सक्राइब करना। Till then subscribe Tech Maze for getting more awesome videos.